गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स कल हमने मेमोरी के साथ रिलेटेड रूब्रिक किया था मेमोरी एक्टिव फॉर कौन कौन सी चीज़ ऐसी है जो पेशेंट को बहुत याद रहती है? उसकी यादाश्त कितनी तेज़ है इन चीज़ों के लिए। उसकी स्मरण शक्ति कितनी को एक्टिव है। आज हम करेंगे memory weakness of. Memory weakness होता है कि यादाश्त कमज़ोर होना। ये नहीं है कि पूरा ही हंड्रेड परसेंट ही भूल जाना, लेकिन यादाश्त कमज़ोर। बहुत बार लोग बोलते हैं ना कि आजकल मेरी यादाश्त बड़ी कमज़ोर हो गई है, कुछ याद नहीं रहता, समझ नहीं आता, पता नहीं लगता। वो हम memoryWeakness के अंडर लेंगे। इसका अगर हम डीडी करते हैं फॉरगेटफुलनेस के साथ, फॉरगेटफुलनेस होता है कि किसी भी चीज़ का भूल जाना, दिमाग में वो बात रहनी ही नहीं, टोटली भूल जाना, पता ही नहीं कि ये सब कुछ हुआ था या नहीं हुआ था। लेकिन आज के रूब्रिक में memoryWeakness ऑफ, यादाश्त कमज़ोर हो गई है। जो बातें वो पहले दो बार पढ़ने से, तीन बार पढ़ने से याद हो जाती थी, वो अब उसको दस दस बार करने से भी याद नहीं होती। तो जो उसकी यादाश्त शक्ति है, स्मरण शक्ति है, वो कमज़ोर हो गई है। इस रूब्रिक के अंडर बहुत सारे सब रूब्रिक्स हैं, डिफरेंट कंडीशंस हैं, डिफरेंट हालात हैं, क्या कारण हुआ, कौन सी बीमारी हुई, किन किन लोगों को क्या क्या भूल जाता है या क्या क्या याद करने में प्रॉब्लम आती है। तो उसमें से हम कुछ रूब्रिक्स आज करेंगे। सबसे पहला रूब्रिक है weakness of memory, business for. Business होता है आपका व्यापार, जो कामकाज है। तो बिजनेस के बारे में जो बातें होती हैं वो पेशेंट पूरी तरह से याद नहीं रखता, उसको याद नहीं रहती। किसी की पेमेंट करनी है, किसी का ऑर्डर आया है, किसी को ऑर्डर भेजना है, किसी को ऑर्डर भेज दिया है, बिजनेस के साथ रिलेटेड जो उसके कारोबार के, उसके व्यापार के साथ संबंधित चीजें हैं, उनके लिए उसकी याददाश्त अब कमजोर हो गई है। इस रूब्रिक को हम कैसे देखेंगे? पेशेंट बोलता है कि डॉक्टर साहब पहले तो मुझे सब याद रहता था, पहले तो मुझे एक एक पेमेंट याद रहती थी, पहले तो एक एक चीज याद रहती थी, अब तो पता नहीं दिमाग में रहता ही नहीं है, आधी चीजें भूल जाता हूं। तो वहां पर memoryWeakness आएगा। इस रूब्रिक में हमारे पास 15 मेडिसिन हैं।
नेक्स्ट रूब्रिक है memoryWeakness in children. कई बार पेशेंट्स आके बोलते हैं ना कि बच्चा कुछ इसको याद ही नहीं रहता, उसके पीछे कारण कुछ और भी हो सकता है, क्योंकि बच्चे आजकल इतने ज़्यादा हाइपर हैं, इतने ज़्यादा एक्टिव एंड इंटेलिजेंट हैं कि उनके ध्यान की डाइवर्शन बहुत तरफ, पढ़ते यहाँ होते हैं लेकिन उनका ध्यान कहीं कहीं और भटकता होता है, वो भी कारण है। लेकिन कई बार बच्चों में बहुत बार पढ़ने पर भी उनकी मेमोरी जो वीक होती है उनको अच्छी तरह से याद नहीं होता। इस रूब्रिक में हमारे पास चार मेडिसिन्स हैं, Agaricus, Baryta carb, Causticum and Spongia. Next rubric है memoryWeakness of dates for. जो डेट्स होती हैं कि आज कितनी तारीख है, कल कितनी तारीख थी, उस दिन कितनी तारीख थी, उसका डेट ऑफ बर्थ क्या है, बर्थडे याद रखना, भूल जाने। सो जो डेट्स के साथ संबंधित हमारा मेमोरी का हिस्सा है वो कमज़ोर है। डेट्स याद नहीं रहती, किसी का बर्थडे याद नहीं रहता, किसी की शादी हुई है तो उनको विश करना है वो भूल जाते हैं, किसी की शादी की डेट आ गई वो भूल जाना। सो इस तरह से डेट्स के साथ रिलेटेड जो भी उसके दिमाग में चलता है वो ज़्यादा काम नहीं करता। So memoryWeakness of dates for, इस रूब्रिक में हमारे पास 23 मेडिसिन्स हैं, 23 मेडिसिन्स हैं। नेक्स्ट रूब्रिक है everyday things of, memoryWeakness of everyday things of, routine वाली जो हर रोज की चीजें हैं वो उसको भूल जाती हैं। वो तो नहीं भूलनी चाहिए, उनके लिए तो जो रोज काम करते हैं वो तो मेमोरी में रहना चाहिए, लेकिन ये कुछ ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको एवरीडे थिंग्स, रूटीन वाली रोज की चीजें वो भूल जाती हैं, उनके लिए ये इनकी स्मरण शक्ति कमजोर है। तो इस रूब्रिक में हमारे पास 14 मेडिसिन्स हैं। नेक्स्ट रूब्रिक है mental exertion, memoryWeakness for mental exertion. जब कोई दिमागी काम किया जाए, वो चाहे पढ़ने का हो, चाहे बिजनेस का हो, चाहे किसी भी चीज के साथ रिलेटेड हो, लेकिन मानसिक श्रम होना चाहिए। मानसिक कोई भी ऐसा श्रम जिसमें दिमाग काम करता है, वहां पे पेशेंट की मेमोरी जो है, याददाश्त है, वो कमजोर होती है। और इसके नीचे बहुत अच्छा एक सब रूब्रिक लिखा है, child can not be taught.
जो मानसिक काम करने के लिए बच्चे को पढ़ाया ही नहीं जा सकता। Child can not be taught, उससे दिमाग के साथ करने वाला काम करवाया ही नहीं जा सकता। And that is only one medicine, Baryta carb. Next rubric है memoryWeakness of music for. कल हमने किया था मेमोरी एक्टिव फॉर म्यूजिक, जिसमें दो मेडिसिन थी, क्रॉकस सटाइवा एंड लाइकोपोडियम। लेकिन यहाँ पर आज उसको, उसकी मेमोरी वीक है फॉर म्यूजिक। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको गाने गुने, संगीत ये सब याद ही नहीं रहता। तो यहाँ पर पाँच मेडिसिन्स हैं जिनमें Ignatia, lyco, Stephy, sulpha and एक रेयर मेडिसिन है। तो दोनों में मेमोरी एक्टिव भी है, memoryWeakness भी है। लाइकोपोडियम जो है वो कॉमन मेडिसिन है। नेक्स्ट रूब्रिक है memoryWeakness फॉर नेम्स। नाम याद नहीं रहते, यादाश्त इतनी कमजोर है कि उसे नाम याद नहीं रहते। एक तो रूब्रिक है इन जनरल कि किसी के भी नाम याद नहीं रहते। इस रूब्रिक में हमारे पास 22 मेडिसिन्स हैं। इसके नीचे आगे सब रूब्रिक्स हैं फ्रेंड्स ऑफ इंटीमेट, जो बहुत खास उसके दोस्त हैं पेशेंट को, उनके भी नाम याद नहीं रहते, उसके लिए भी इनकी मेमोरी बहुत पुअर है, कमजोर है। तो इस रूब्रिक में हमारे पास दो मेडिसिन है, मेडोरिनम एंड एडमास। और, और किसके नाम याद नहीं रहते? Members of family, names of the members of family, अपने घर वालों के फैमिली मेंबर्स के नाम भी याद नहीं रहते। तो इसमें भी चार मेडिसिन्स हैं, दो तो रेयर मेडिसिन्स हैं और एक फॉस्फोरिक एसिड एंड सिकल कॉर, ये दो मेडिसिन्स हैं। और अगले रूब्रिक में तो हिज ओन नेम, अपना नाम भी याद नहीं रहता। शायद ये अल्जाइमर्स के केसेस होंगे जिनको खुद को अपना नाम, दूसरों का नाम और भी बहुत सारी चीज़ें जिनके लिए इनकी याददाश्त बहुत कमज़ोर होती है। तो अपने नाम याद नहीं रहने में इसमें हमारे पास सात मेडिसिन्स हैं। Alumina, Cicuta virosa, Kali brom, Medorrhinum, Natrum silicata, sulphur and Valeriana.
सो, कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको अपना नाम भी याद नहीं रहता, कमज़ोर है उनकी याददाश्त अपना नाम भी याद रखने के लिए। सो, इस तरह से बहुत सारे और भी रूब्रिक्स हैं जिनको आप पढ़ सकते हो और जिनमें डिफरेंट कंडीशंस दी हुई हैं। So this is all in today's rubric. Thank you.